StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों I am sure कि कल से लगातार आप एक खबर सुन रहे होंगे अमेरिका के अंदर वहां के जो राष्ट्रपति हैं जो बाइडन, उनकी तरफ से एक नया प्लान लाया गया, एक नया पॉलिसी लाया गया है जिसके तहत इलीगल इमिग्रेंट्स को फायदा हो सकता है। और बताया जा रहा है कि करीब पांच लाख से ज्यादा जो इलीगल इमिग्रेंट्स हैं उनको फायदा होगा। और ये खबर आप देख सकते हो, Biden to give legal status to five lakh undocumented spouses. Basically आपने कई बार सुना होगा कि बाहर के देशों से कई बार लोग जो है अमेरिका जाते हैं और अमेरिका के किसी नागरिक से शादी कर लेते हैं ताकि वो भी वहां के सिटीजन बन सकें। लेकिन ध्यान रखिएगा, ये इतना सरल प्रोसेस नहीं है। अगर आप वैलिड वीजा के थ्रू जा रहे हो तब तो चलो ठीक है, लेकिन अगर आप इनवैलिड तरीके से अमेरिका के अंदर एंटर करते हैं और वहां पर किसी के साथ शादी कर लेते हैं अमेरिकन नागरिक के साथ, तो इतना आसान नहीं होता। इसके लिए कई सारे प्रोसेस निभाने होते थे, लेकिन यहां पर उसमें बदलाव किया गया है और इसी के बारे में हम जानेंगे और साथ ही साथ देखेंगे क्या इसमें भारतीयों को भी फायदा हो सकता है। काफी कुछ जानने को है, चलिए आगे बढ़ते हैं। लेकिन उससे पहले ध्यान रखिएगा दोस्तों, कल सुबह आठ बजे से हमारा जो तीन नया लाइव बैच है UPSC जीएस फाउंडेशन का, वो स्टार्ट होने जा रहा है, जिसके अंदर आप देख सकते हो यहां पर प्रीलिम्स, मेंस, इंटरव्यू सब कुछ की कंप्लीट प्रिपरेशन कराई जाती है। यहां पर लाइव क्लासेस, पर्सनल मेंटर, अट्ठारह UPSC के जो बुक्स हैं वो आपके घर तक डिलीवर होते हैं। तो ज्वाइन करने के लिए आपके पास अभी समय है रात बज, रात तक, ताकि आप इसको ज्वाइन कर लें और सुबह वाला जो क्लास है उसको आप अटेंड कर पाएंगे। तो यूज करिएगा ये कोड ANKITLIVE, इसका जो लिंक है वो कमेंट सेक्शन में दिया हुआ है ताकि आप मैक्सिमम जो discount है वो ले सकें। और इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जाइए, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले ये देखते हैं कि एग्जैक्टली हुआ क्या है। जैसा कि मैं आपको कह रहा था कि बाहर के देशों से कई बार जो लोग हैं वो अमेरिका में जाते हैं। यहां पर आपको समझना है कि जिस चीज की हम बात कर रहे हैं वो इलीगल इमिग्रेंट्स की बात कर रहे हैं। मतलब अगर आप मान लो भारत से हो और भारत से अमेरिका जाते हो वैलिड वीजा के थ्रू, हम उनकी चर्चा यहां पर नहीं कर रहे हैं। हम चर्चा किसकी कर रहे हैं? अभी रिसेंटली मूवी आया था, आपको याद होगा, डंकी करके। मतलब आप अलग-अलग रास्ते के माध्यम से बिना वीजा के इलीगल तरीके से अमेरिका के अंदर एंटर करते हैं और वहां पर किसी अमेरिकन नागरिक से शादी कर लेते हैं, तो उनके लिए यहां पर यह पॉलिसी लाई गई है जो बाइडन के द्वारा। और यहां पर बेसिकली आपको समझना है कि अभी पूरे दुनिया में आप देखोगे राइट और लेफ्ट की विचारधारा चल रही है। तो यहां पर जो जो बाइडन है उनकी जो पॉलिसीज हैं वो लेफ्ट के विचारधारा की तौर पर देखा जाता है, मतलब लिबरल विचारधारा, जिसके तहत यहां पर जो, अ, इलीगल कोई पर्सन उनके देश में आया है तो उनके लिए सहूलियत हो, उनके लिए नागरिकता अगर देना हो तो वो दिया जाए। तो वो पॉलिसी जो बाइडन अपनाने की कोशिश करते हैं। और वहीं अगर आप उल्टा देखोगे डोनाल्ड ट्रंप के बारे में, तो वो कहते हैं कि नहीं, हम यहां पर किसी भी इमिग्रेंट को इलीगल तरीके से आने नहीं देंगे। तो इस तरह की विचारधारा देखने को मिलती है। खैर जो भी है, यहां पर यूएस जो प्रेसिडेंट हैं उन्होंने इसके बारे में कल ही ट्यूसडे को इसके बारे में अनाउंस किया। और देखिए उन्होंने क्या कहा, today I am announcing a common sense fix to streamline the process मतलब कि यहाँ पर जो इलीगल इमिग्रेंट्स हैं जिनके पास डॉक्यूमेंट नहीं है और उन्होंने अगर किसी अमेरिकन नागरिक से शादी की है और वो लंबे समय से रह रहे हैं अमेरिका के अंदर, तो हम चाहते हैं कि उनको डॉक्यूमेंट दिया जाए, उनको जो है यहाँ पर अमेरिका का जो नागरिक बनाना है, जो ग्रीन कार्ड है वो दिया जाए और उसके बाद नागरिक बनाना है तो वो भी हम कर सकते हैं। तो देखो यहाँ पर आपको एक चीज़ समझना है कि किन लोगों पर यह अप्लाई होगा। सबसे पहली चीज यह है कि अगर आप अमेरिका के अंदर 10 साल से रह रहे हो, मिनिमम 10 इयर्स, अगर आप मान लीजिए पिछले 4-5 साल से रह रहे हैं तब तो ये पॉलिसी अप्लाई नहीं होगी, ठीक है। तो यहां पर मिनिमम आप 10 साल से रह रहे हो अमेरिका के अंदर और आपने अगर किसी अमेरिकन सिटीजन से शादी की है, ठीक है, तो ही यहां पर आप जो है, और शादी कब तक, मतलब 17 जून 2024 के पहले अगर आपने शादी की है और पिछले 10 साल से आप रह रहे हो, आप वैलिड वीजा के थ्रू अमेरिका नहीं एंटर किए थे, तो ही ये पॉलिसी अप्लाई होगी। और देखिए यहां पर बताया जा रहा है इसकी वजह से 5 लाख से ज्यादा लोगों को आ, इसका फायदा हो सकता है। और इसके अलावा भी करीब 50,000 स्टेप चिल्ड्रन हैं यूएस सिटीजन्स के, उन वो भी एलिजिबल हो जाएंगे, उनको भी फायदा होगा। ओवरऑल मैं आपको बता दूं यहां पर जो अभी तक रिकॉर्ड सामने है उसके आधार पर 1.1 मिलियन इमिग्रेंट्स यूएस के अंदर इलीगल तरीके से रह रहे हैं जो शादी किए हैं। ध्यान रखिएगा यहां पर इलीगल इमिग्रेंट्स की संख्या 2-3 बिलियन हो सकती है, उससे ज्यादा हो सकती है। मैं बात कर रहा हूं उन इलीगल इमिग्रेंट्स की जिन्होंने अमेरिका के अंदर किसी अमेरिकन नागरिक से शादी की है, तो उनकी संख्या करीब 11 लाख के आसपास बताई जा रही है। लेकिन मैंने आपको क्या बोला कि यहां पर जो कंडीशन है वो ये है कि आप कम से कम 10 साल वहां पर रह रहे हो, तो इसकी वजह से बताया जा रहा है कि करीब 5 लाख लोगों को फायदा हो सकता है। अब इस पॉलिसी का मतलब क्या है, देखो मैं आपको और थोड़ा सा डिटेल में समझाता हूं। पहले क्या था बेसिकली कि अगर मान लीजिए आप अमेरिका के अंदर एंटर कर गए, ठीक है, मान लो ये यूएस है, आप किसी दूसरे देश से आए, आप अमेरिका के अंदर एंटर कर गए इलीगल तरीके से, आपने अमेरिका के अंदर किसी नागरिक से शादी कर ली, ठीक है, तो क्या आपको उस केस में तुरंत सिटीजनशिप मिल जाएगा? नहीं, ऐसा नहीं है। यहां पर कुछ रूल्स हैं। अगर आपने किसी अमेरिका के नागरिक से शादी की है तो उस केस में क्या होगा कि पहले आपको बोला जाएगा क्योंकि आप इलीगल तरीके से एंटर किए हो तो पहले आप वापस अपने देश जाइए। तो आप अपने देश वापस जाते थे, जैसे मान लो अगर कोई भारत से इलीगल तरीके से गया था तो उनको वापस भारत भेजा जाता था। अब उनको भारत में ही रुकना होता था जब तक उनका ग्रीन कार्ड जो है वो अप्रूव नहीं हो जाता। तो यहां पर जैसे ही उनका ग्रीन कार्ड अप्रूव होता था, मान लो एक साल तक, एक साल के बाद जो है उनका ग्रीन कार्ड अप्रूव हुआ, तब फिर वो वापस यूएस जा सकते हैं और उसके बाद यहां पर उनको अमेरिका का सिटीजनशिप दिया जाता था। तो ये प्रोसेस चलता था। लेकिन अब क्या हुआ है, अब डिपार्टमेंट ऑफ होमलैंड सिक्योरिटी ने चीजों को आसान बना दिया है। अब क्या होगा कि आपको वापस भारत आने की आवश्यकता नहीं है। मतलब आप इलीगल तरीके से एंटर किए यूएस के अंदर, आपने वहां के किसी नागरिक से शादी की, तो आप यूएस में रहते हुए ही जो ग्रीन कार्ड है वो अप्लाई कर सकेंगे। और ग्रीन कार्ड के बाद फिर आपको अब कुछ साल के बाद, मतलब ग्रीन कार्ड में क्या होता है कि आप 5 साल कम से कम अमेरिका के अंदर रहते हैं ग्रीन कार्ड लेकर, तब आपको अमेरिका की सिटीजनशिप मिल जाती है। हाँ, उसमें ये चेक किया जाएगा कि आपने कुछ इलीगल काम तो नहीं किया है, आप नेशनल सिक्योरिटी के लिए कोई खतरा तो नहीं है। तो ये सारी चीज़ें क्लियर होने के बाद तब जाकर आपको ये जो बेनिफिट है वो मिलेगा। तो आई होप आप समझ गए होंगे कि यहाँ पर बेसिकली जो पहले का रूल था ना कि आपको कंट्री से बाहर अपने वापस देश जाना होता था, फिर वैलिड वीजा के थ्रू एंटर करना होता था, तो वो सारी चीजें अब यहाँ पर खत्म हो गई हैं। इनफैक्ट यहाँ पर आपको जॉब वगैरह की जो अपॉर्चुनिटीज हैं वो भी करते हुए अमेरिका में आप रह सकते हो। तो फाइनली क्वेश्चन अब यहां पर यह है कि क्या इससे भारतीयों को फायदा होगा? देखो, ये उन सभी के लिए फायदेमंद होगा जो इलीगल तरीके से वहां पर रह रहे हैं। और इनफैक्ट अगर आप देखोगे तो इन, जो भारतीय हैं वो थर्ड लार्जेस्ट ग्रुप हैं on of undocumented immigrants in United States. Basically क्या है, अमेरिका के अंदर सबसे ज्यादा इलीगल तरीके से एंटर करने वाले जो लोग आप देखोगे, एक तो मैक्सिको है क्योंकि इनका बहुत बड़ा बॉर्डर है और आपको पता ही है डोनाल्ड ट्रंप जब राष्ट्रपति थे इन इसी चीज को लेकर इशू था, वॉल वगैरह बनाया गया, तो यहां पर मैक्सिको से सबसे ज्यादा जाते हैं। फिर यहां पर एक और छोटा सा देश है एल सल्वाडोर, वहां से भी जाते हैं, तो ये दूसरे नंबर है। फिर थर्ड नंबर पर भारत आता है जहां से इलीगल तरीके से लोग अमेरिका के अंदर एंटर करते हैं। और पिछले 2011 से लेकर अभी तक आप देखोगे तो भारतीयों की जो संख्या है उसमें 70% की ग्रोथ हुई है, जो कि सबसे फास्टेस्ट बताया गया है किसी भी नेशनल्स का अगर आप देखोगे तो। यहाँ पर फाइनली यही है कि अगर भारतीय भी कोई वहां पर है और वो 10 साल से रह रहा है, उसने वहां पर किसी से शादी की है अमेरिकन सिटीजन से, तो यहाँ पर सरकार वहां की क्या करेगी, 3 साल का उसको जॉब परमिट वगैरह दे देगी, वो अमेरिका में रहते हुए ग्रीन कार्ड के लिए अप्लाई कर सकता है और जब ग्रीन कार्ड मिल जाए तो 5 साल ग्रीन कार्ड रखने के बाद उसको अमेरिका का नागरिक भी मान लिया जाएगा। जो नॉर्मल अमेरिकन सिटीजन्स हैं उस हिसाब से ये भी हो जाएंगे। खैर, यहां पर जाने से पहले यहां पर एक बार फिर से आप देख सकते हो जो बाइडन है, जो बाइडन वो लिबरल पॉलिसीज अपना रहे हैं इमिग्रेंट्स के लिए। अब क्या है कि इस साल चुनाव भी है तो इसलिए ये भी बोला जा रहा है कि वो वोटरों को लुभाने की भी कोशिश कर रहे हैं जो लेफ्ट विचारधारा के हैं, जो इस चीज को सपोर्ट करते हैं, क्योंकि दो चीजों में बटा हुआ है पूरा अमेरिका। अगर आप देखोगे एक साइड बहुत सारे लोग हैं जो कहते हैं कि हमें इनको अलाउ नहीं करना चाहिए, फिर दूसरे साइड लोग हैं कहना चाहिए नहीं ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड पर उनको अलाउ करना चाहिए। इनफैक्ट बाइडन एडमिनिस्ट्रेशन ने बच्चों के लिए भी, जो बच्चे इलीगल तरीके से अमेरिका के अंदर एंटर किए थे उनके लिए भी पॉलिसी लाई थी जिसका नाम है ड्रीमर्स, जिसके तहत यहां पर उनको वर्क वीजा वगैरह दिया गया अगर वो ग्रेजुएट कर चुके हैं किसी कॉलेज से और वो हाई स्किल जॉब ऑफर उनको मिल रखा है, तो उनके लिए भी कुछ इस तरह की चीजें लाने की कोशिश की गई थी। वहीं दूसरी तरफ अगेन एक एग्जाम्पल आप और देख सकते हो, कुछ समय पहले मैंने वीडियो भी बनाया था कि यूके के अंदर जो ऋषि सुनक हैं उनकी तरफ से यहां पर एक बिल लाया गया जिसको बोला गया रवांडा डिपोर्टेशन बिल, जिसके तहत जो इलीगल इमिग्रेंट्स हैं यूके के अंदर उनको रवांडा भेजा जाएगा और इसके लिए यूके की सरकार जो है रवांडा को बहुत सारा पैसा भी देगी। तो इस तरह की भी चीजें आपको देखने को मिल रही हैं। तो दोस्तों फाइनली मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि क्या ये सही है, गलत है, आप क्या सोचते हो इसको लेकर, क्या होना चाहिए, मुझे कमेंट्स में जरूर बताइएगा। एंड आई होप कि इस वीडियो में आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा। जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्योंकि हम इमिग्रेंट्स और इस तरह की चीजों की बात कर रहे हैं, क्या बता सकते हो भारत के अंदर कौन से स्ट्रीम में आपको फीमेल माइग्रेशन सबसे हाईएस्ट देखने को मिलता है? इन चार ऑप्शन में से आपको बताना है। इसका राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने आपको बताया, अगर आप UPSC की तैयारी कर रहे हैं, कोई भी बैच चाहते हैं, you can simply use this code ANKITLIVE to get maximum discount. And I hope की वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।